नमस्कार नवाला टाइम्स ऑनलाइन के यूपी न्यूज रूम में आप सभी का स्वागरत है और मैं हूँ श्रियांश दुपाथी उत्तर प्रदेश के प्रयागराश जिले से कुछ तस्वीरे आज शाम सामने आई हैं तस्वीरे प्यागराश की नैनी जेल से सामने आई जहां पर अतीक एहमत को करीब 25 घंटे के सफर के बाद प्यागराश की नैनी जेल लाया गया लेकिन अब अतीक एहमत को यहां पर लाने के बाद क्या किया जाएगा इसे लेकर तमाम सवाल है सवाल इस बात को लेकर कि अतीक एहमत क्या फिर से साबरमती जेल वापस लोटेगा सवाल इस बात को लेकर भी है कि अतीक एहमत से अगले कुछ दिनों में क्या कानूनी कारवाई की जाएगी और सवाल इस बात को लेकर भी कि उमेश पाल के मडर केस में अतीक एहमत ते खिलाब ऐसे कौन से सबूत मिले हैं जिसके अधार पर अतीक एहमत से पूछताश होगा इसे लेकर तमाम अटकले, तमाम सवाल और तमाम तरीकी की चर्चाएं हैं प्रियागराज के उमेश पाल मडर केस को करीब 48 दिन पूरे हो गए 24 फरवरी को हुई इस घटना के बाद से, अब तक वो तमाम शूटर्स फरार हैं जो इस दिन इस घटना में शामिल थे उमेश पाल का मडर केस 24 फरवरी को शुरू हुआ था 24 फरवरी की शाम को 4.4 बजे के आसपास प्रियागराज के सुलेम सराई इलाके में उमेश पाल के हत्या हुई इस हत्या के बाद तमाम शूटर्स प्रियागराज जिले में कुछ देर के लिए रुके और इसके बाद फरार हो गए ये सारी डिटेल्स पुलिस की शुरुवाती जाच में सामने आई इसमें अतीक एहमत को साजिश करता मानते हुए पुलिस ने अपाईयार में उनका और उनकी पत्नी का नाम शामे थे अतीक की पतनी शाइस्ता फिलाल फरार है और अतीक एहमत ने ये कहा है कि वो इसके फरार है क्योंकि वोई गिरफतारी से बचना चाहते है। अतीक ने ये बयान राजस्थान के बूंदी जिले में दिया और कहा कि क्या शाइस्ता परवीन को सरेंडर इसलिए कर देना चाहिए कि वो पुलिस की हिरासत लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अतीक एहमत के प्रयागराज आने पर क्या हो तो शुरुवाती जानकारी जो मिल होने की त्यारी की जाएगे 14 दिनों की रिमांट पर पुलिस उसे लेने की त्यारी कर रहे है जिसके लिए तमाम दस्तावेश खंगाले गए हैं इसके अलावा प्रयागराज में एडी का छापा भी पड़ा है गुरुवार को एडी ने पांश बड़े कारोबारियों के घर पर कारवाई की है इसके अलावा अतीक हमत के वकील सौलत हनीफ के घर पर भी छापे मारी की लिए सौलत हनीफ को कहा जाता है कि वो अतीक हमत को सारे कानूनी दावपेट सिखाता था और इसके बाद ही अतीक हमत तमाम उकदमों में पैरवी करता था तो अतीक हमत के पूरे स सामराज पर पुलिस ने जिस तरह से कारवाई की है उसे देखकर ये माना जा रहा है कि अतीक के उपर अब फाइनल असौल्ट की तैयारी है जैसे कहते हैं कि अंतिम हमला जिसे कहा जाता है अंतिम प्रहार जिसे कहा जाता है अतीक हमत के खिलाप वो कारवाई करने की कोशिश ह सबसे बड़ी बात ये है कि अतीक एहमत को आने वाले कुछ दिनों में तमाम कानुनी दारवाई का सामना करना पढ़ाई है उसके उपर दो मुकदमे एक साथ चलेंगे एक उमेश पाल का मडर केस और दूसरा राजु पाल का मडर केस इस दोनों मामले में अगले कुछ दिनों में तेजी से सुनवाई होगी और ये माना जा रहा है कि अगर किसी हत्या के मामले में अतीक अहमत को कोई सजा होती है तो ये एक बहुत बड़ा सेट बैक होगा यूपी सरकार के लिए जिसने बीटे दिनों किड्नैपिंग के केस में अतीक को सजा सुनाई लेकिन अतीक अहमत फिलहाल प्रयागराज की सीजेम कोर्ट में बेश होगा सो मार को उसके खिलाब तमाम प्रिके के सबूत रखे जाएंगे और उन सबूतों पर भी गौर करना होगा जो पुलिस ने उमेश पाल के मड़र के बाद जुटाए है पुल इसे मामले को लेकर शुक्रवार का दिन एहम है अदालत में अतीक अहमत के खिलाफ सरकार और पुलिस क्या सबूत रखती है इन्हें देखना होगा अगर सबूत बुखता मिले तो अतीक अहमत को 14 दिन या उससे जादा समय के लिए रिमांड पर भेजा जा सकता है लेकिन शुक्रवार को अतीक अहमत का दिन काफी एहम इसलिए भी है कि पहली बार 100 मुकदमों में उसे किसी ऐसे मुकदमे में नादालत में पेश किया जा रहा है जिससे उसके सारे भविष्य के तार चुड़े हो उत्तर प्रदेशी कुछ और बड़ी कवरों के लिए फिर